गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट। जैसे मैं पिछली कुछ क्लासेस में आपको नवीन समाजशास्त्री जो Modern Sociological Thinkers हैं उनको बताने जा रही हूँ। देखिए, चाहे आप एमए के स्टूडेंट हैं या आप सेट की तैयारी कर रहे हैं, यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे हैं, उसके लिए मैंने बताया था जिस तरह के से आज हमारे यूजीसी नेट का पैटर्न हो गया है उस पर कहीं ना कहीं कॉन्सेप्चुअल पूछा जा रहा है और इस कॉन्सेप्चुअल में कहीं ना कहीं हर जो मॉडर्न थिंकर्स हैं, मैं तो ये कहती हूँ ये आपने कहीं पढ़े भी नहीं होंगे, इनकी स्टेटमेंट्स पूछी जाती है। तो ऐसे में अब मैं आपके लिए बीच में कुछ ब्रेकअप सा हो गया था, हमारी वीडियो आ नहीं पा रही थी मेरी किसी वजह से। आज मैं टिहरी में हूँ और मैं यहीं से अब आपकी क्लासेस लूंगी। मैंने आज आपकी ये थर्ड वीडियो, इससे पहले मैं एडम्स एडोर्नो की वीडियो बना चुकी हूँ। आज जो हमारे थिंकर हैं वो है जेफ्री अलेक्जेंडर। देखिए, अगर हम जेफ्री अलेक्जेंडर जो है ये नवीन समाजशास्त्रीय विचारकों में आते हैं और इनकी जो विचारधारा है, अब जो मैंने बताया ना आपको यूजीसी नेट का पैटर्न बन गया है, वो कहीं ना कहीं ऐसा पैटर्न बन गया है जिसमें मॉडर्न थिंकर्स उनके स्टेटमेंट को पूछा जाता है। तो चलिए आप आगे की स्लाइड्स में इनके बारे में जानते हैं। जेफ्री सी अलेक्जेंडर। देखिए स्टूडेंट, जो जेफ्रे सी अलेक्जेंडर हैं, आप कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी में समाजशास्त्र के एचओडी थे। जेफ्रे सी अलेक्जेंडर ने सिद्धांत, संस्कृति और राजनीति, देखिए मैंने यहाँ मेंशन किया है, आपने जितने भी कॉन्सेप्ट होते हैं कल्चर के बारे में और पॉलिटिक्स के बारे में अनेक जो टॉपिक होते हैं उस पर आपने नंबर ऑफ बुक्स लिखी है। अगर आपकी प्रारंभिक शिक्षा की बात करें, आपने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से उनकी शिक्षा दीक्षा हार्वर्ड विश्वविद्यालय में हुई। अपने स्टूडेंट लाइफ में उन्होंने छात्र आंदोलन में सक्रिय भाग लिया और कौन जो ये छात्र आंदोलन थे इसको मैं थोड़ा हल्का सा बताना चाहूंगी, कहीं ना कहीं वामपंथी और नव वामपंथी मार्क्सवादी विचारधारा से प्रेरित थे। क्या आप जानते हैं कि वामपंथी या नव वामपंथी विचारधारा क्या है? देखिए, कहीं ना कहीं समाज में जब परिवर्तन लाने के लिए कहीं ना कहीं जब पूंजी, हमने आपने मार्क्स का पूंजीवादी सिद्धांत सुना है, मार्क्स के पूंजीवादी सिद्धांत के माध्यम से जब हम समझते थे कि पूंजीवादी समाज में किस तरह से बुजुर्गा और सर्वहारा वर्ग होते हैं और कहीं ना कहीं उन्होंने इन समाज को कहीं ना कहीं खत्म करने की बात कही और समाजवादी समाज की संकल्पना की अवधारणा बताई थी। तो कहीं ना कहीं वामपंथी और नववामपंथी विचारधारा जिसमें समाज में आर्थिक आधारों पर कहीं ना कहीं समन्वय स्थापित करने की चेष्टा की जाती है, उसको कहा गया। तो ये आंदोलन जो थे नववामपंथी मार्क्सवादी विचारधारा से प्रेरित थे। शिक्षा प्राप्ति के बाद आप बर्कले चले गए और वहां आपने बर्कले विश्वविद्यालय में कार्य किया। आपने अपनी चार खंडों वाली एक फेमस पुस्तक जो कि यूजीसी नेट के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, समाजशास्त्र में सैद्धांतिक तर्क, यहाँ देखिए मैं इसको हाईलाइट कर रही हूँ। आपने समाजशास्त्र में सैद्धांतिक तर्क की शुरुआत की और अपनी चार खंडों वाली एक बहुत फेमस पुस्तक निकाली थी, इसका नाम था समाजशास्त्र में सैद्धांतिक तर्क। इस पुस्तक में आपने सिद्धांतों के निर्माण से लेकर किस तरीके से सिद्धांत के माध्यम से लॉजिकल और नॉन लॉजिकल, जिसे कहते हैं ना तार्किक और अतार्किक व्यवस्था को विस्तार से बताया है। तो आप जो है अपनी पुस्तक जो है इसको याद रखना, समाजशास्त्र में सैद्धांतिक तर्क के माध्यम से बहुत फेमस है, बहुत जाने जाते हैं। देखिए स्टूडेंट, प्रारंभ से ही जो जेफ्रे सी अलेक्जेंडर थे, आपकी जो रुचि थी वो सोशल प्रोसेस, जो हमारी सामाजिक क्रिया और सामाजिक व्यवस्था, social action and social system, इनमें थी। आप सामाजिक क्रिया और सामाजिक व्यवस्था के माध्यम से समाज के उन्हीं सिद्धांतों को समझने पर बल देते थे जिससे संपूर्ण समाज किस तरीके से सामाजिक क्रिया और सामाजिक व्यवस्था के अनुरूप चलता है। यहाँ पर देखिए, वे कुछ ऐसे उपागम विकसित करने में जुटे हुए थे जिनके द्वारा सामाजिक व्यवस्था और सामाजिक क्रिया इनका समाधान किया जा सके। जेफ्रे ने प्रारंभ में नववामपंथी मार्क्सवादी विचारधारा, मैंने जैसे आपको अभी अभी स्टार्टिंग में बताया था कि जो ये नव वामपंथी मार्क्सवादी विचारधारा कहते, ये समाज में समानता के समर्थक थे। देखियो, देखिए बच्चों, समानता इन द सेंस वो कहते थे जिस प्रकार जिस प्रकार हमारे समाज में मार्क्स ने क्या कहा था, उच्च वर्ग और निम्न वर्ग है, पूंजीपति श्रमिक वर्ग है, इनके बीच में खाई है, लोगों में कहीं ना कहीं उच्चता और निम्नता के भाव है। तो वो क्या कहते हैं, एक ऐसा समाज आए जो सभी आर्थिक और जातीय आधार पर, देखिए दो बात इन्होंने नववामपंथी मार्क्सवादी विचारधारा में आती है कि जो आर्थिक और जातीय आधार पर समाज में समानता पर आधारित होते हैं। तो जेफ्रे ने प्रारंभ से ही नववामपंथी मार्क्सवादी विचारधारा के समर्थक रहे हैं। उनके विचार अनुसार नववामपंथी मार्क्सवाद पारंपरिक अभद्र मार्क्सवाद के आर्थिकवाद को नकारता है, क्योंकि इस नए उपागम ने इतिहास में पुनः कर्ता को स्थान देकर उन्हें पुनः स्थापित किया है। मतलब वो क्या कहते थे, कहीं ना कहीं समाज में एक ऐसे समाज की संकल्पना को जन्म दिया जाए जहां व्यक्ति आर्थिक आधार पर और जातीय आधार पर एक समान हो, उनमें किसी प्रकार का भेदभाव ना हो। साथ ही साथ आपने पारंपरिक मार्क्सवाद को, जो हमारे परंपरागत मार्क्सवाद तो कहा जाता है, ऐसा क्वेश्चन आता है किसने पूर्णतः भुला दिया, तो जेफ्रे सी अलेक्जेंडर ने कहीं ना कहीं नव वामपंथी मार्क्सवादी विचारधारा के समर्थक थे और वो प्राचीन परंपरागत जो मार्क्सवाद विचारधारा थे उसके समर्थक नहीं थे। उन्होंने उसको पूर्णतः इसका विरोध किया या उसको भुला ही दिया। देखिए, जो जेफ्रे सी अलेक्जेंडर थे वो किस बात पर बल देते थे? वो कहीं ना कहीं वो ये कहते थे कि जो नव मार्क्सवाद है वो किस चीज पर बल देता है? वो कहीं ना कहीं भौतिक संरचनाओं की व्याख्या संस्कृति, व्यक्तित्व और रोजमर्रा के जीवन के संदर्भ में की जानी चाहिए, वो ये कहते हैं। आपने देखा होगा, आप जितने भी मॉडर्न थिंकर्स को पढ़ते हैं वो अपने सिद्धांतों की व्याख्या कहीं ना कहीं हमारे डे टू डे लाइफ यानी दिन प्रतिदिन के जीवन में, चाहे आप गारफंकल की बात करें, अल्फ्रेड शुट्ज की बात करें या फिर आप बात करें इरविन गॉफमैन के अभिनय शास्त्र की, तो कहीं ना कहीं जितने भी समाजशास्त्री रहे हैं या मॉडर्न थिंकर्स रहे हैं वो कहीं ना कहीं जो सिद्धांतों के निर्माण की बात करते थे वो सिद्धांतों के निर्माण में संस्कृति, व्यक्तित्व और रोजमर्रा के जीवन के संदर्भ में करते थे, तो वो इस बात पर बल देते थे। आगे चलते हैं, 1970 के दशक में अगर हम बात करें, जो जेफ्रे सी अलेक्जेंडर हैं उनके कुछ राजनीतिक और अपने कुछ पर्सनल ऐसे फैक्टर्स रहे कि उनका नव वामपंथ से मोह भंग हो गया। मैं कहने का मतलब, और वो रीजन क्या था, देखिए मैं आपको बताती हूँ। मार्क्सवाद किस बात पर बल देता था? मार्क्सवाद कहीं ना कहीं वर्ग संघर्ष की बात करता था कि उच्च वर्ग और निम्न वर्ग में जो होता है आंदोलन होता है, ठीक है, जो सर्वहारा बुजुर्गा वर्ग है और जो सर्वहारा है वर्ग है, उनमें बीच में जो ये खाई थी, आर्थिक खाई, उसके आधार पर उनमें संघर्ष होता था। 1970 के दशक में जब ये औद्योगिकरण के माध्यम से जो ये विचारधारा थी कहीं ना कहीं हिंसक हो गई। हिंसक होने का कारण जो फैक्ट्रियों में हड़ताल, तालाबंदी, आगजनी, लोगों ने अपना जो रास्ता था वो साधारण तरीके से ना अपनाकर हिंसक प्रवृत्ति से अपना लिया। जब वो हिंसा का उसमें आगमन हो गया तब जेफ्रे सी अलेक्जेंडर का मोह थोड़ा भंग हुआ। वो देखिए, हर व्यक्ति परिवर्तन चाहता है, लेकिन कहीं ना कहीं आगजनी से, खूनी संघर्ष से संग, वो परिवर्तन आए ऐसा कोई भी नहीं चाहता है। तो उन्होंने अपना रास्ता थोड़ा बदल दिया था। उन्होंने मार्क्सवादी उपागम में एकला चलो, एकला चलो मतलब अपने अपने रास्ते को त्याग कर समन्वय असम्मिलित रास्ते को अपना लिया। एकला चलो मतलब जो आप ठीक समझते हो, हम हिंसा नहीं चाहते, हम हड़ताल नहीं चाहते, हम तालाबंदी नहीं चाहते, तो इसलिए उन्होंने एकला चलो के रास्ते को त्याग कर समन्वय और सम्मिलित रास्ते को अपना लिया था। इसी काल में वे रॉबर्ट वेला और नील स्मेल्सर के संस्कृति, सामाजिक संरचना, सामाजिक संबंधों और समाजशास्त्रीय सिद्धांत से काफी प्रभावित हुए और आपकी अमिट छाप आज तक उन पर विद्यमान है। जेफ्रे ने अपने लेखनों में समन्वय में टॉलकट पार्सन्स को पुनर्स्थापित करने का प्रयास किया। रीजन क्या था? रीजन मैंने अभी अभी आप लोगों को बताया ना कि वो सोशल एक्शन और सोशल सिस्टम, सामाजिक क्रिया और सामाजिक व्यवस्था की बात करते हैं, जिस पर पार्सन्स ने बहुत विस्तार से सिद्धांतों का निर्माण किया है। इसीलिए आप जेफ्रे जो सी अलेक्ज़ेंन्डर हैं, आप उनसे काफी प्रभावित हुए थे। जेफ्रे ने अपने लेखनों में समन्वय के नाम पर टॉलकट पार्सन, देखिए यहाँ मैंने लिया है, टॉलकट पार्सन्स को पुनर्स्थापित करने का प्रयास किया है। देखिए स्टूडेंट, जेफ्रे की जो मैंने बताई थी सबसे जो इंपॉर्टेंट उनकी चार खंडों में, यानी जो उनके फोर वॉल्यूम्स में आई थी, समाजशास्त्र के सैद्धांतिक तर्क, थियोरेटिकल लॉजिक्स इन sociology, जो कि आपने 1982 में लिखी थी और वो 1983 में प्रकाशित हुई थी। न्यू फंक्शनलिज्म थी आपकी जो आपने 1985 में लिखी थी। 20 lecture the social theory since world war second, ये आपने 1987 में लिखी थी। दुर्खाइमन sociology कल्चरल स्टडी आपने 1988 में लिखी थी। एक्शन एंड इट्स एनवायरनमेंट ये भी आपने 1988 में लिखी थी। फिक्स डिसाइडल सोशल थ्योरी ये आपने 1995 में लिखी थी। न्यू फंक्शनलिज्म एंड बियॉन्ड्स ये आपने 1998 में लिखी थी। लेकिन जो सबसे फेमस इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मैं इसको बोलूंगी, वो आया है आपकी समाजशास्त्र के सैद्धांतिक तर्क, थियोरेटिकल लॉजिक इन sociology. तो ये थे बच्चों जेफ्रे सी अलेक्ज़ेंन्डर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।